Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai by Mahendra Sir. तो हम कंटिन्यू कर रहे हैं CA Foundation का business mathematics सब्जेक्ट। तो लास्ट वीडियो लेक्चर तक हमने equation चैप्टर का एक्सरसाइज वन डी तक complete कर दिया था। तो आज की इस वीडियो लेक्चर से हम एक्सरसाइज वन ए स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होगा बिकॉज यहाँ पर आप स्टडी करोगे वर्ड प्रॉब्लम। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक वीडियो जरूर देखना। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, monthly income of two person are in the ratio four is to five. तो इनकम का रेशियो दिया है दो पर्सन का फोर इज टू फाइव है, एंड देयर मंथली एक्सपेंसेस उसका भी रेशियो हमें दिया हुआ है सेवन इज टू नाइन। और एक कंडीशन मेंशन किया है कि if each save rupees fifty per month then question is what is their monthly income. तो आपको इनकम फाइंड आउट करना है। इनकम का रेशियो दिया है, एक्सपेंडिचर का रेशियो दिया है, ईच पर्सन का सेविंग दिया है मंथली। तो हमें फाइंड आउट करना है इनकम का रेशियो। बहुत ईजी है, स्टार्ट करता हूँ। देखो मैं तो यहाँ पर देखो आपको इनकम का रेशियो कितना दिया हुआ है, सी हियर दोनों भी पर्सन का इनकम का रेशियो आपको दिया हुआ है फोर इज टू फाइव। तो let x be the common multiple ले लेते हैं। तो फर्स्ट पर्सन का इनकम कितना आएगा, फर्स्ट पर्सन का देखो मैं इनकम कित फर्स्ट पर्सन इनकम कितना हो जाएगा, ये फोर एक्स हो जाएगा। एंड जो सेकेंड पर्सन है उसका देखो इनकम कितना आएगा, सेकेंड पर्सन का इनकम हमें मिल जाएगा फाइव एक्स मिल जाएगा। इनकम का रेशियो दिया था तो हमने यहाँ से इनकम निकाल दिया four x and five x. अब एक्सपेंडिचर देख लेते हैं हम लोग। तो एक्सपेंडिचर का रेशियो आपको दिया है, या आप बोल, बोल सकते हो एक्सपेंसेस। तो एक्सपेंसेस का रेशियो भी हमें दिया है सेवन इज टू नाइन। तो एक्सपेंसेस का रेशियो सेवन इज टू नाइन है। तो let y be the common multiple ले लेते हैं, बिकॉज यहाँ पर वेरिएबल x लिया है तो यहाँ पर दूसरा वेरिएबल आपको लेना पड़ेगा। तो let y be the common multiple, therefore first person का देखो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन का आपको एक्सपेंडिचर यानी कि एक्सपेंस मिल जाएगा। फर्स्ट पर्सन का एक्सपेंस कितना मिलेगा आपको, सेवन वाई मिल जाएगा। एंड सेकेंड पर्सन का देखो, सेकेंड पर्सन का एक्सपेंस कितना आएगा, नाइन वाई हो गया। दोनों भी पर्सन का इनकम मिल गया, एक्सपेंडिचर हमें मिल गया है, सेविंग दिया हुआ है each saves rupees fifty, because question में देखो मेंशन किया है ईच पर्सन, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, each person saves rupees fifty बोल रहा है पर मंथ, ठीक है। और जो रेशियो दिया है वो भी पर मंथ का ही दिया है, each person saves rupees fifty per month. तो आपको पता है income minus expenditure equal to saving होता है। देखो ये हम यहाँ पे लिख सकते हैं इनकम माइनस एक्सपेंस लिख दो यहाँ पे, Income minus expense equal to saving होता है। ये बेसिक सा रूल आपको पता है, total income minus total expenditure equal to saving. अब देखो फर्स्ट पर्सन का, फर्स्ट पर्सन का इनकम कितना है, देखो यहाँ पे फोर एक्स है माइनस फर्स्ट पर्सन का एक्सपेंस कितना है, देखो उसका सेवन वाई है, तो four x minus seven y is equal to saving कितना कर रहा है वो फिफ्टी रुपीज़ का कर रहा है, इसको दे दो equation number one. Second person, second person का इनकम कितना दिया है फाइव एक्स, तो लिख दो फाइव एक्स माइनस एक्सपेंडिचर कितना है उसका, यहाँ पर देखो दिया है नाइन वाई, तो लिख दो नाइन वाई, और ये भी सेविंग कितना कर रहा है फिफ्टी रुपीज़ का पर मंथ, ठीक है। तो आपको दो equation मिल गया है साइमल्टेनियस equation, इसे सॉल्व करोगे तो आपको एक्स और वाई का वैल्यू मिल जाएगा। तो हम equation नंबर वन को देखो फाइव से इंटू करते हैं और equation नंबर टू को फोर से इंटू कर देते हैं, तो ये हो जाएगा आपका फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एक्स माइनस फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव y is equal to five zero five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू फिफ्टी हो गया। इसको फोर से इंटू करो तो फोर फाइव ज़ा ये हो गया आपका twenty x minus four nine ज़ा thirty six y is equal to four five ज़ा ये हो जाएगा आपका टू हंड्रेड। अब यहाँ पे प्लस ट्वेंटी एक्स है, यहाँ पर भी प्लस ट्वेंटी एक्स है, सब्ट्रैक्ट कर देंगे हम लोग। equation ये थ्री ले लो, ये फोर ले लो, थर्ड माइनस फोर्थ, सब्ट्रैक्ट करोगे साइन चेंज होगा, माइनस प्लस और ये माइनस आएगा, plus twenty x minus twenty x cancel हो गया, minus thirty five y plus thirty six y, तो आपको यहाँ से वाई मिलेगा। टू फिफ्टी माइनस टू हंड्रेड करोगे तो यहाँ से आपको कितना मिल जाएगा, फिफ्टी मिल जाएगा। तो y का value fifty, either you put in equation number one और इन equation नंबर टू। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ put y is equal to fifty in equation number देखो वन में पुट करता हूँ मैं, क्या मिलता है देखो यहाँ से four x minus seven into y का value fifty is equal to देखो यहाँ पे फिफ्टी, तो ये हो जाएगा आपका four x is equal to fifty, seven into fifty करोगे तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव माइनस थ्री फिफ्टी यहाँ पे जाएगा तो ये प्लस थ्री फिफ्टी हो जाएगा, तो फोर एक्स इक्वल टू कितना मिलेगा आपको देखो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा। तो what is the value of x, x का वैल्यू आएगा हंड्रेड, एक्स का वैल्यू हंड्रेड हो गया, वाई का वैल्यू फिफ्टी हो गया। क्वेश्चन क्या पूछा था, फाइंड देयर इनकम। तो फर्स्ट पर्सन का इनकम देखो मैं निकालता हूँ, फर्स्ट पर्सन, ठीक है, फर्स्ट पर्सन का पहले हम इनकम निकाल लेते हैं। This is equal to first person का इनकम कितना है देखो यहाँ पे, फर्स्ट पर्सन का इनकम है फोर एक्स, तो ये हो जाएगा आपका फोर इंटू एक्स का वैल्यू हमने फाइंड आउट किया है हंड्रेड, तो कितना मिलेगा रुपीज़ फोर हंड्रेड मिल गया, ठीक है। सेकंड पर्सन का निकालते हैं हम लोग, तो यहाँ पर देखो सेकंड पर्सन का इनकम देखो, सेकंड पर्सन का income this is equal to second person का इनकम कितना लिया था हमने देखो यहाँ पे फाइव एक्स लिया था, तो ये हो जाएगा five x, that means five into x का वैल्यू हंड्रेड, तो ये मिल गया आपको फाइव हंड्रेड।
तो दोनों भी पर्सन का इनकम कितना आ रहा है, 400 कॉमा 500, ये आपका आंसर आ रहा है। देखते कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। 400 कॉमा 500 ऑप्शन बी देखो आपका करेक्ट है, फर्स्ट पर्सन और ये सेकंड पर्सन है, तो 400 कॉमा 500 आपको आंसर मिल गया। बहुत ही आसान था, हमने इसे सॉल्व कर दिया। तो क्वेश्चन नंबर 2 देखो आपको पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 2 है find the fraction which is equal to half when both its numerator and denominator are increased by 2। तो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को अगर हम 2 2 इंक्रीज करेंगे तो जो फ्रैक्शन है वो हाफ आता है। ये पहला कंडीशन है। तो मैं कंडीशन से स्टार्ट करता हूँ। तो I will write here let the fraction, हाँ let the required fraction, so let the required fraction be, हम उसे x अपॉन y ले लेते हैं, ठीक है। X न्यूमरेटर है और y डिनोमिनेटर है। अब अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन देखो, फर्स्ट कंडीशन क्या दिया है, find the fraction which is equal to half, यानी कि जो फ्रैक्शन है इक्वल टू हाफ है when its numerator is increase, when its numerator and denominators are increased by 2। तो न्यूमरेटर कितना है, x है, इंक्रीज कर दो 2, डिनोमिनेटर y है, इंक्रीज कर दो 2। पहला कंडीशन है, यानी कि जो फ्रैक्शन है उसके न्यूमरेटर में 2 ऐड करेंगे, डिनोमिनेटर में 2 ऐड करेंगे तो fraction will be equal to half. ये पहला कंडीशन आपको दिया है। मैं इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूँ, देखते हैं क्या आता है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा y plus two is equal to two x plus two two ज़ा फोर हो जाएगा। रीअरेंज कर दो तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस वाई, हमने ये y को यहाँ पे शिफ्ट किया तो 4 को यहाँ पे शिफ्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा टू माइनस फोर, तो हमें मिलेगा two x minus y is equal to minus two. इसको आप दे दो फर्स्ट equation. अब देखते हैं सेकंड कंडीशन क्या यहाँ पर दिया है। सेकंड कंडीशन हमें दिया हुआ है this fraction is equal to three upon four when both are increased by 12, यानी कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को दोनों को हम 12 इंक्रीज करेंगे तो न्यू फ्रैक्शन आता है which is equal to three by four है। So according to second given condition new fraction three by four, three by four कभी होगा जब न्यूमरेटर को आप 12 इंक्रीज करोगे और डिनोमिनेटर को भी आप 12 इंक्रीज करोगे, that means x plus twelve upon y plus twelve. Cross multiply कर दो, सेकेंड equation आपका बन जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई ये हो जाएगा three y plus twelve three ज़ा थर्टी सिक्स हो जाएगा, this is equal to four x हो जाएगा प्लस ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा। रीअरेंज करो तो ये हो जाएगा देखो आपका four x minus three y is equal to three y को वहाँ पे शिफ्ट किया है तो फोर्टी एट को यहाँ पर लाना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा आपका thirty six minus forty eight, so this is four x minus three y is equal to thirty six minus forty eight करते हैं तो माइनस ट्वेल्व आएगा ये, इसको आप दे दो equation नंबर टू। अब equation number one and equation number two simultaneous equation है, इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर आपको मिलेगा। सिंपली क्या कर दो आप, equation नंबर जो वन है इसको टू से इंटू कर सकते हो, तो ये फोर एक्स हो जाएगा, ये भी फोर एक्स हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करें कैंसिल हो जाएगा। तो equation नंबर वन को आप सिंपली टू से इंटू कर दो, तो इसके नीचे वो लिख दो इंटू करके, आप equation नंबर टू के नीचे equation नंबर वन को लिख दो मल्टीप्लाई बाय टू करके, तो ये हो जाएगा देखो आपका टू टू ज़ा फोर एक्स हो जाएगा, फिर माइनस है, this is two y is equal to two into minus two, तो ये माइनस फोर हो जाएगा। प्लस फोर एक्स से प्लस फोर एक्स, तो सब्ट्रैक्शन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस प्लस प्लस, कैंसिल कर दो, plus four x minus four x cancel, तो यहाँ पर है माइनस थ्री वाई और यहाँ पे प्लस टू वाई है, तो minus three y plus two y कितना हो जाएगा, माइनस वाई हो जाएगा, इज इक्वल टू, ये देखो प्लस फोर है और ये माइनस ट्वेल्व है, तो हमें कितना मिलेगा, माइनस एट मिलेगा। दैट मीन्स वाई का वैल्यू कितना हो गया, एट। तो y का वैल्यू एट पुट कर दो equation वन टू थ्री कहीं भी पुट करो, तो I will write here put y is equal to eight in equation number, चलो मैं वन में पुट कर देता हूँ ये equation में, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस वाई का value eight is equal to minus two. देखते हैं क्या मिलता है, two x is equal to minus two plus eight, so two x is equal to six आएगा। दैट मीन्स एक्स का वैल्यू कितना मिल गया, थ्री मिल गया। क्वेश्चन क्या पूछा था, फाइंड द फ्रैक्शन, तो हमने फ्रैक्शन क्या लिया था, हमने फ्रैक्शन लिया था एक्स अपॉन वाई, तो एक्स का वैल्यू कितना मिला आपको, थ्री मिला है, तो लिख दो यहाँ पे थ्री, वाई का वैल्यू कितना मिला है एट, तो लिख दो यहाँ पे एट, तो आपका आंसर क्या आएगा, थ्री बाई एट आएगा। This is the required fraction. देखते हैं ऑप्शन कौन सा दिया है, थ्री बाई एट हमें ऑप्शन ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। बहुत ही आसान था, सॉल्व कर दिया हमने इसे। नाउ सी क्वेश्चन नंबर थ्री देखो आपको पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, the age of a person is twice the sum of the ages of his two son बोल रहा है, and five years ago his age was thrice the sum of their ages, find his present age. तो यहाँ पर भी दो कंडीशन आपको दिया हुआ है। पहला कंडीशन है the age of a person is twice the sum of the ages of his two son. तो हम क्या करेंगे, sum of the ages of two son को एक्स अज्यूम कर लेते हैं। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ let x be the sum of, let x be the sum of ages of his two son ले लिया हम लोगों ने, ठीक है। Let x be the sum of the ages of his two son. तो हमने यहाँ पे क्या अज्यूम किया, let x be the sum of the ages of his two son, और हम y लेते हैं, let y be the present age of the person ले लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखते हैं let y be the present age ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे, let y be the present age of person ले लेते हैं, ठीक है। उसका हम Y ले लेते हैं प्रेजेंट एज। तो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन क्या दिया है, the age of a person, हाँ, मतलब y equal to twice, two times sum of the ages of his two son. तो y equal to two x आएगा, तो यहाँ से आपको y minus two x equal to zero एक equation मिल जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा कंडीशन यहाँ पे क्या दिया हुआ है। दूसरा कंडीशन आपको पूछ रहा है, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है एंड फाइव इयर्स अगो, यानी कि पाँच साल पहले, five years ago his age was, यानी कि फाइव इयर्स अगो, तो अभी उसका प्रेजेंट एज y है, तो फाइव इयर्स अगो उसका एज कितना रहा होगा, y minus five. But condition क्या दिया है, five years ago his age was thrice, यानी कि थ्री टाइम्स बोल रहा है sum of the ages of their son. तो three years ago sum of the ages को हमने x लिया हुआ है, sorry five years ago sum of the ages का थ्राइस हो जाएगा। तो फाइव इयर्स अगो फादर का एज y माइनस फाइव हो जाएगा and five years ago son का एज क्या होगा, दो सन है ना, तो फर्स्ट सन का फाइव इयर्स अगो और सेकंड सन का फाइव इयर्स अगो, मतलब कि टेन इयर्स अगो हो जाएगा वो। तो यहाँ पे आपको x माइनस टेन लिखना पड़ेगा, ये स्टेप इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पे हम लोगों ने x क्या अज्यूम किया है, sum of the ages assume किया है टू सन का यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से देखो दूसरा equation बन जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा y minus five equal to bracket open three x minus thirty हो जाएगा। रीअरेंज कर दो तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, वाई को वहाँ पे शिफ्ट करो, minus y is equal to minus thirty यहाँ पे शिफ्ट करो तो थर्टी माइनस फाइव हो जाएगा। So this is three x minus y equal to कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। इसको आप दे दो equation number two. Equation number one and equation number two simultaneous equation है, इजीली हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो equation नंबर वन देखो मैं रीअरेंज करके लिखता हूँ। equation नंबर वन है y minus two x equal to zero, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो minus two x plus y equal to zero, ये आपका फर्स्ट equation है। इसके बिलो में सेकेंड equation लिख देता हूँ three x minus y equal to twenty five. यहाँ पर देखो three x minus y is equal to twenty five, ये आपका सेकेंड equation है। सिंपल है, प्लस वाई माइनस वाई है, सिंपली आप इसे ऐड कर दो तो क्या हो जाएगा, plus y minus y zero हो जाएगा, minus two x plus three x, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, एक्स मिलेगा और ये ट्वेंटी फाइव हो गया। एक्स का वैल्यू ट्वेंटी फाइव हो गया, बट हमें तो वाई का वैल्यू चाहिए, तो I will write here put, हम लिखेंगे put x equal to twenty five in equation number one या टू में पुट कर दो, मैं टू में पुट कर देता हूँ। तो ये हो जाएगा आपका थ्री इंटू एक्स का value twenty five minus y is equal to twenty five. So twenty five three ज़ा seventy five minus y is equal to twenty five, minus y को वहाँ पे शिफ्ट करो और ट्वेंटी फाइव को यहाँ पे, तो seventy five minus twenty five is equal to y, तो सेवेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव कितना आएगा आपका फिफ्टी आ जाएगा इज इक्वल टू वाई, तो y इक्वल टू फिफ्टी ईयर्स हो गया। So what is the present age of the father? Present age of the person is 50 years. देखते हैं कौन सा ऑप्शन दिया है, तो हमें ऑप्शन देखो यहाँ पे दिया है डी ऑप्शन करेक्ट है 50 ईयर्स, तो ये डी ऑप्शन करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे।
नाउ सी क्वेश्चन नंबर 4 देखो आपको क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर 4 है a number between 10 and 100 is 5 times the sum of its digit. तो आपको मालूम है 10 एंड 100 के बीच में जो नंबर आएगा वो 2 डिजिट रहेगा, बिकॉज 10 एंड 100 के बीच में नंबर आपका 11 से लेकर 99 तक जाएगा, तो 2 डिजिट नंबर रहेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, in a 2 digit number I will write here in a 2 digit number, देखो यहाँ पे इन अ 2 डिजिट नंबर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ let x be the tens, let x be the tens and y be the unit place digit. ऐसे अज्यूम कर लेते हैं हम लोग, यूनिट प्लेस डिजिट, ठीक है, unit place digit. So for a 2 digit number let x be the tens place and y be the unit place digit. तो नंबर कैसे आएगा, देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर देखो यहाँ पे क्या रहेगा, देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर कैसे लिखेंगे हम लोग रिक्वायर्ड नंबर को, टेंस के प्लेस पे कितना दिया है, x हमने लिया हुआ है डिजिट, तो ये हो जाएगा 10 इंटू एक्स प्लस यूनिट के प्लेस पे क्या दिया है आपको, y लिया हमने, तो टेन एक्स प्लस वाई हो जाएगा नंबर। अब कंडीशन देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है <clears throat> a number between 10 and 100 is 5 times the sum of its digit. तो according to first condition this required number is 5 times sum of its digit, यानी कि 5 इंटू एक्स प्लस वाई। तो इसको सिंप्लीफाई कर दो, आपको एक equation मिल जाएगा। तो यहाँ से हमें मिलेगा ten x plus y is equal to देखो five x plus five y हो जाएगा। So this is ten x minus five x plus y minus five y equal to zero. तो ten x minus five x तो फाइव एक्स हो जाएगा plus one y minus five y, तो आपको मिलेगा minus four y equal to zero. इसको आप दे दो equation नंबर 1। नाउ सी देखो यहाँ पे फर्स्ट कंडीशन तो हो गया। अब सेकंड कंडीशन देखो हमें क्या दिया हुआ है। सेकंड कंडीशन बोल रहा है कि यहाँ पे लिखा हुआ है देखो if 9 is added to it, यानी कि जो नंबर है, ये जो रिक्वायर्ड नंबर इसमें 9 को ऐड करना है, that means ten x plus y में 9 को ऐड करना है। तो क्या हो जाएगा फिर यहाँ पे, if 9 is added to it the digits are reverse, यानी कि डिजिट रिवर्स हो जाएगा, यानी कि हमने जो x लिया था टेंस के प्लेस पे, अब वो हो जाएगा यूनिट के प्लेस पे, और जो y हमने लिया था यूनिट प्लेस डिजिट वो हो जाएगा आपका टेंस प्लेस डिजिट। तो आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या आएगा रिवर्स करने के बाद, ये हो जाएगा आपका टेन वाई प्लस एक्स हो जाएगा। दिस वे पहले क्या था टेन एक्स प्लस वाई था, रिवर्स कर दिया तो टेन वाई प्लस एक्स हो गया। वो सिंप्लीफाई कर दो, ये हो जाएगा आपका देखो ten x minus x plus y minus ten y is equal to minus nine.
तो ये हो जाएगा आपका नाइन एक्स और ये हो जाएगा माइनस नाइन वाई हो जाएगा is equal to minus nine. Nine से डिवाइड कर दो थ्रू आउट, तो ये हो जाएगा x minus y is equal to minus one. इसे आप दे दो equation number two. Equation number one, equation number two, simultaneous equation solve करेंगे तो आंसर हमें मिल जाएगा। सिंपली क्या करना है, equation नंबर वन में देखो यहाँ पे फाइव एक्स और यहाँ पे एक्स है, तो equation नंबर टू को फाइव से इंटू कर दो, सो मल्टीप्लाई बाय फाइव, देखते क्या आता है। तो ये हो जाएगा five x minus five y is equal to minus five. इसे आप equation नंबर थ्री भी दे सकते हो और इसके बिलो equation नंबर वन लिख दो। equation नंबर वन क्या है, equation नंबर वन है five x minus four y is equal to zero. ये आपका फर्स्ट equation था। सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आंसर हमें मिल जाएगा। तो माइनस प्लस और ये माइनस कैंसिल हो गया, plus four y minus five y, तो कितना आएगा minus y is equal to ये माइनस फाइव, तो y का वैल्यू देखो हमें फाइव मिल चुका है। Y का वैल्यू फाइव पुट करो आइदर equation वन टू थ्री, आपको x का वैल्यू मिल जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, put y is equal to five in equation number two में पुट करता हूँ, because equation two simple equation है। तो ये हो जाएगा देखो आपका x माइनस वाई का value five is equal to minus one, तो x is equal to कितना हो जाएगा माइनस वन प्लस फाइव, तो x का वैल्यू आपको फोर मिल रहा है। तो आपका रिक्वायर्ड नंबर क्या आएगा, रिक्वायर्ड नंबर, अब देखो हमने यहाँ पे रिक्वायर्ड नंबर क्या निकाला था, रिक्वायर्ड नंबर आपका था ten x plus y. So ten x plus y that means ten into x का वैल्यू फोर प्लस वाई का वैल्यू फाइव, तो ये हो जाएगा फोर्टी प्लस फाइव, तो आंसर आपका फोर्टी फाइव आएगा। रिक्वायर्ड नंबर इज फोर्टी फाइव। देखते कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। फोर्टी फाइव ऑप्शन सी देखो हमारा करेक्ट है, सी ऑप्शन करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने इसे सॉल्व कर दिया। नाउ सी क्वेश्चन नंबर फाइव देखो आपको पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव है the wages of eight men and six boys amount to rupees thirty three. तो एट मेन एंड सिक्स बॉयज का जो टोटल वेजेस है वो रुपीज़ थर्टी थ्री है। If four men earn rupees four point five more than the five boys, determine the wages of each man and boy. बहुत ही ईजी है। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ let x be the wage, let x be the wage of each, पहले क्या बोला है मैन ले लेते हैं, let x be the wage of each man and y be the wage of each boy, y be the wage of, हम यहाँ पे ईच बॉय ले लेते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कंडीशन क्या बोल रहा है। फर्स्ट फर्स्ट कंडीशन बोल रहा है कि the wages of eight men and six boys, तो वन मेन का हमने कितना वेज लिया है एक्स, तो एट मेन का कितना हो जाएगा एट एक्स प्लस सिक्स बॉयज़, ईच बॉय का वेज हमने लिया है वाई रुपीज़, तो सिक्स बॉय का कितना हो जाएगा सिक्स वाई, और ये टोटल अमाउंट कितना दिया है थर्टी थ्री। तो देखो फर्स्ट equation आपका इजीली बन गया। अब मैं सेकंड equation बनाता हूँ। देखो सेकंड equation क्या दिया है, if four men earn rupees four point five more, four men, अभी ईच मेन का वेज कितना है एक्स अज्यूम किया है, तो फोर मेन का कितना हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा। तो लिखा है कि four men earn rupees four point five more, four point five more earn कर रहे हैं, किससे, यहाँ पे फाइव बॉय से, यानी कि फाइव बॉयज़ का जो अर्निंग होगा उससे four point five rupees more earn कर रहे हैं। तो यहाँ पे फाइव बॉयज़ का अर्निंग यानी कि फाइव वाई हो जाएगा। ये कंडीशन दी है आपको, फिर से बताता हूँ आपको। देखो फोर मेन का जो वेज है that is equal to five boy का वेज, और उससे ज़्यादा कितना है फोर पॉइंट फाइव रुपीज़ ज़्यादा है, यानी कि four men earn rupees four point five more than five wage, five boys, ये आपको दिया है। तो यहाँ से आपको दूसरा equation मिल जाएगा four x minus five is equal to four point five three, या सिंपली फोर पॉइंट फाइव लिखा तो भी कोई इशू नहीं है। ये बन गया आपका equation number two. Equation number one and equation number two simultaneous equation है, सॉल्व करेंगे सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो equation नंबर वन देखो यहाँ पे एट एक्स है और यहाँ पे ये equation नंबर टू में फोर एक्स है। तो हम क्या करेंगे, equation टू को टू से इंटू कर दो, तो ये हो जाएगा आपका eight x minus two five ज़ा ten y, four point five into two किया तो नाइन आएगा। इसको आप दे दो equation number three. Equation number three के नीचे equation नंबर वन लिख दो। Equation नंबर वन है eight x plus six y is equal to thirty three, ये आपका फर्स्ट equation है। सब्ट्रैक्शन कर देंगे तो माइनस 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 ये कैंसिल हो गया, minus ten y minus six y कितना मिलेगा minus sixteen y. Nine minus thirty three करो तो थर्टी थ्री माइनस नाइन करें कितना आएगा हमें थर्टीन माइनस नाइन फोर, यानी कि ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ये माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो y is equal to कितना हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल, आप लिखोगे twenty four upon sixteen, eight से डिवाइड होता है तो y equal to eight three ज़ा और ये एट टू ज़ा, तो y का वैल्यू कितना आएगा वन पॉइंट फाइव रुपीज़ आएगा। तो y का वैल्यू वन पॉइंट फाइव या उसे आप बोलो थ्री बाई टू, हम कहाँ पे पुट करेंगे equation number one two three कहीं पर भी पुट कर दो जो आपको इजी लगे, ठीक है। तो मैं equation नंबर वन में पुट कर देता हूँ। तो I will write here put y is equal to one point five in equation number, चलो हम टू में पुट कर देते हैं, इन equation नंबर टू, देखते क्या मिलता है। तो ये हो जाएगा four x minus five into y का वैल्यू वन पॉइंट फाइव And this is equal to कितना है, 4.5 है। सिंप्लीफाई करता हूँ मैं तो ये हो जाएगा four x, fifteen into five, fifteen five से कितना होगा, सेवेंटी फाइव होता है, तो माइनस सेवन पॉइंट फाइव आएगा और ये 4.5। So this is four x is equal to four point five minus seven point five को राइट साइड में शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा आपका प्लस सेवन पॉइंट फाइव। सो देखते हैं क्या मिल रहा है, four x is equal to four point five plus seven point five, seven plus four eleven, eleven और ये point five point five twelve हो जाएगा। तो आप लिख दो यहाँ पे 12, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा 3। तो क्वेश्चन क्या पूछा था, क्वेश्चन पूछा था determine the wages of each man and each boy. तो मैन को हमने एक्स लिया था तो मैन का कितना होगा, रुपीज़ 3 होगा, और ईच बॉय का कितना होगा उसको हमने वाई लिया था, दैट मीन्स रुपीज़ 1.5 लिखो या 50 लिखो, तो यही आपका आंसर है, rupees three comma rupees one point five zero. देखते हैं क्या ऑप्शन दिया है, rupees three and rupees one point five zero, option B आपका करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। नाउ सी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 6 हम सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 6 पूछ रहा है आपको a number consisting of 2 digits, ठीक है, is 4 times the sum of its digit and if 27 is added to 8 the digits are reverse. तो इसके पहले जो हमने एक क्वेश्चन सॉल्व किया था एग्जैक्टली सेम वे इसे भी हमें सॉल्व करना है। तो 2 डिजिट का नंबर हम लोग यहाँ पे लेते हैं, तो I will write here let x be the, हम यहाँ पे लिखते हैं टेंस प्लेस, हाँ, let x be the tens place and y be the unit place, ठीक है, and y be the unit place digit, ठीक है, of a 2 digit number, of a 2 digit number, ठीक है, ये हम अज्यूम कर लेते हैं। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या आएगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे therefore required number, required 2 digit number आपको पूछ रहा है, तो required 2 digit number is equal to tens के प्लेस पे x है तो 10 से इंटू करेंगे तो टेन एक्स हो जाएगा, प्लस यूनिट के प्लेस पे हमने y लिया है तो रिक्वायर्ड नंबर आपका टेन एक्स प्लस वाई हो जाएगा। आप देखते हैं फर्स्ट कंडीशन आपको क्या पूछ रहा है। फर्स्ट कंडीशन आपको यहाँ पे पूछ रहा है a number consisting of 2 digit is 4 times the sum of its digit, यानी कि ये जो रिक्वायर्ड नंबर है टेन एक्स प्लस वाई ये 4 टाइम्स है सम ऑफ इट्स डिजिट, यानी कि 4 इंटू एक्स प्लस वाई हो जाएगा। ये फर्स्ट equation बनेगा, सिंप्लीफाई कर दो इसे, तो ये हो जाएगा ten x plus y is equal to 4 से ब्रैकेट ओपन फोर एक्स प्लस देखो फोर वाई हो जाएगा, रीअरेंज कर दो तो ten x minus four x plus y minus four y equal to zero.
Ten x minus four x तो सिक्स एक्स हो जाएगा, और ये plus y minus four y तो आप क्या लिखोगे, माइनस थ्री वाई लिखोगे इक्वल टू जीरो। और सिंप्लीफाई कर दो, थ्री से डिवाइड कर दो बोथ साइड, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा थ्री वन ज़ा इज इक्वल टू जीरो। इसको आप equation नंबर वन दे दो। So according to first condition हमें फर्स्ट equation मिला है two x minus y equal to zero. अब हम सेकंड कंडीशन को रीड करते हैं। सेकंड कंडीशन देखो क्या दिया हुआ है, if twenty seven is added to the digit, if twenty seven is added to it, यानी कि जो रिक्वायर्ड नंबर है टेन एक्स प्लस वाई, अगर हम उसमें ट्वेंटी सेवन को ऐड करेंगे, ठीक है, ट्वेंटी सेवन को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, द डिजिट्स आर रिवर्स्ड, यानी कि यूनिट के प्लेस पे आ जाएगा टेंस प्लेस का डिजिट और टेंस के प्लेस पे आ जाएगा यूनिट का प्लेस का डिजिट। तो डिजिट्स रिवर्स हो जाएगा तो नंबर क्या बनेगा आपका, नंबर आपका बनेगा टेन वाई प्लस एक्स। इतना समझा रहेगा आपको। अब इसको रीअरेंज कर दो तो ये हो जाएगा देखो आपको ten x minus x plus y minus ten y is equal to minus twenty seven. Rearrange किया हमने, टेन एक्स माइनस एक्स तो कितना हो जाएगा, ये नाइन एक्स हो जाएगा, plus one y minus ten y तो ये कितना हो जाएगा minus nine y is equal to minus twenty seven. और सिंप्लीफाई कर दे, कर सकते हैं हम लोग, divide both side by nine, तो नाइन से डिवाइड करोगे तो x minus y is equal to nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन। ये हो जाएगा आपका equation number two. Equation number two, equation number one, simultaneous equation है, सॉल्व कर देंगे हम लोग। तो मैं क्या करता हूँ, equation number one minus equation number two कर देता हूँ, वन माइनस टू, तो आपको ईजिली आंसर मिल जाएगा। तो equation नंबर वन यहाँ पर देखो दिया है two x minus y equal to zero, इसके बिलो equation नंबर टू लिख दो, x minus y equal to minus three. Subtraction करना है, साइन चेंज होगा, माइनस प्लस और ये plus two x minus x तो एक्स आएगा, plus y minus y cancel, और ये हो जाएगा आपका थ्री। एक्स का वैल्यू थ्री हो गया, वाई फाइंड आउट कर लो। तो I will write here put x equal to three in any one of the equation. तो put x equal to three in equation number one में हम पुट कर देते हैं। तो equation नंबर वन देखो आपका ये है two into three minus y equal to zero, तो टू थ्री ज़ा six minus y equal to zero, तो वाई का वैल्यू कितना मिलेगा, सिक्स मिल जाएगा आपको। तो क्वेश्चन क्या था, फाइंड द नंबर, और नंबर क्या है आपका, टेन एक्स प्लस वाई है। So the required number is ten x plus y. So ten into x का वैल्यू कितना है, थ्री है, प्लस वाई का वैल्यू कितना है, सिक्स है। टेन थ्री ज़ा कितना हो जाएगा, थर्टी प्लस सिक्स, तो आंसर आएगा आपका थर्टी सिक्स। सो देखते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। थर्टी सिक्स ऑप्शन सी हमारा राइट है। बहुत ही आसान था, हमने इसे सॉल्व कर दिया।
So my dear student, through this video lecture हमने एक्सरसाइज वन ई का क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट कर दिया है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं क्वेश्चन नंबर सेवन ऑनवर्ड कंटिन्यू करूंगा। तो आई होप आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा इसे लाइक जरूर करना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर देना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, सो that मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। So thanks for being with me, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।